जय माँ दुर्गा। अभी हम अपने किचन में हैं और आज जो रेसिपी हम लेकर आए हैं वो है शकरकंद की एक मिठाई और उसका नाम है कंद की लेडकिन। लेडकिन जो होता है वो एक बंगाली मिठाई है और ये लेडकिन जो बनेगा हम शकरकंद से बनाएंगे। उड़ीसा में क्या होता है ना, जब कंद की बहुत पैदावार होती है, लोग उसे कैसे खाते हैं, या तो उबाल के खाते हैं या फिर करी वगैरह बनाते हैं या फिर उसको भून के खाते हैं। मिट्टी का चूल्हा होता है उसमें भून के खाते हैं। लेकिन हमारे घर में क्या होता है ना, इसकी जो बनने का प्रोसेस है वो दूसरा है। इसकी हम जो gulab jamun का जो प्रोसेस है, लेडकिन बनने का प्रोसेस वही है। तो हमारे घर में लेडकिन बनता था और अच्छी खासी क्वांटिटी में बनता था, क्योंकि जो हमारे पड़ोसी हैं या फिर जो हमें हेल्प करते हैं, हमारे जो घर में काम करने वाले लोग हैं, सॉरी काम करना गलत वर्ड है, जो हमें हेल्प करते हैं, वो हमेशा उनको मतलब आशा रहती थी साल में एक बार इनके घर में बनेगा और हमारे घर में आएगा, क्योंकि इसको बनाना किसी को नहीं आता था मेरी दादी के अलावा। हम हमारे गाँव की बात कर रहे हैं। तो मेरी दादी इसे बनाती थी और बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनाती थी और मैंने उन्हीं से सीखा है ये रेसिपी बनाना। और इसके लिए बहुत सारे चीज़ें कोई ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी ये फलाहारी है, जो फलाहारी व्रत करते हैं इसको आसानी से खा सकते हैं और बहुत कम टाइम में बनता है। मतलब ऐसा नहीं gulab jamun की तरह बहुत टाइम टेकिंग नहीं है, ये बहुत कम टाइम में बनता है। और इसके लिए क्या-क्या सामान चाहिए चलिए पहले जान लेते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि बहुत कम सामान चाहिए। और सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है कंद। यहाँ पर दो कंद को मैंने उबाल के लिया है और उसके साथ मैंने लिया है CHHENA, पचास ग्राम यहाँ पर मैंने CHHENA लिया है। आप CHHENA ले सकते हैं, खोया भी ले सकते हैं, लेकिन कम लीजिए। CHHENA लीजिए, खोया लीजिए, जो भी लीजिए वो कम लीजिए कंद के अनुपात में। और इस मैं यहाँ पर मैदा लिया हूँ, आप कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं, लेकिन कॉर्नफ्लोर थोड़ा ज़्यादा लगेगा इसलिए मैदा का ही इस्तेमाल करें। लेकिन मैदा कितना लगेगा ये कंद के ऊपर डिपेंड करता है कि इसमें कितना मॉइस्चर है। नॉर्मली इसमें ज़्यादा मॉइस्चर नहीं होता, इसी हिसाब से इसमें बहुत कम मैदा लगेगा। तो खैर ये सारी चीज़ हो गई। हाँ, मेरी दादी एक और चीज़ डालती थी, वो होता है सोडा, क्योंकि तब BAKING POWDER नहीं मिलता था। तो अभी BAKING POWDER मेरे पास है तो मैं इसमें BAKING POWDER डालूंगी। लेकिन सबसे पहले चलिए हम इसकी सिरप बना लेते हैं, जो SUGAR सिरप होता है उसको बना लेते हैं, बाद में हम आके आगे की प्रोसेस करेंगे। अभी सिरप बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन चढ़ा दिया है और इसमें हम डालेंगे शक्कर। जितना शक्कर डालेंगे उसको ढाई गुना हम पानी इसमें देंगे, ढाई से तीन गुना हम इसमें पानी देंगे। तो मैं यहाँ पर एक कप शक्कर डाल रही हूँ और इसके साथ हम इसमें डालेंगे तीन कप पानी। एक एक करके तीन कप हम पानी डालेंगे। हमें पतला सा सिरप ही चाहिए, बिल्कुल मोटा सिरप बिल्कुल भी नहीं चाहिए। आपको याद होगा मैंने एक मावा जामुन बनाया था। मावा जामुन में हम जिस तरीके का सिरप बनाए थे बिल्कुल वैसा ही सिरप चाहिए। नो, इसमें कोई एक तार की दो तार की चाशनी वैसे हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो अभी हमने इसको डाल दिया है तीन कप पानी। तो अभी हम इसमें दो इलायची डालेंगे और इसको उबलने के लिए रख देंगे। सिंपल शक्कर इसमें मिल जाए, कोई तार वाली चाशनी हमें नहीं चाहिए। अभी हमने इसमें इलायची डाल दिया है और अभी हम क्या करते हैं, इसको छोड़ देते हैं ताकि अच्छी तरीके से चीनी और पानी मिल जाए। अभी देखिए पानी अच्छी तरीके से उबल रहा है और शक्कर भी उसमें मिल चुका है। अभी हम इसमें थोड़ा सा साफरन डाल देंगे। साफरन का फ्लेवर इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। पहले साफरन हम नहीं डालते थे क्योंकि साफरन यहाँ पे अवेलेबल नहीं होता था। और जो इंडिया का जो ईस्टर्न जोन है, नॉर्थ ईस्ट से लेकर ईस्टर्न जोन है, यहाँ पर साफरन का इस्तेमाल नहीं होता। हम साफरन हो गया, कसूरी मेथी हो गया, ये हमारे डेली के खाने में नहीं आता है। अभी खैर मिल रहा है, हर कोई इस्तेमाल कर रहा है तो हम कर रहे हैं, लेकिन ये जो है वो जो नॉर्थ साइड है इंडिया का, वहाँ पर ज़्यादा इस्तेमाल होता है। साउथ में और ईस्ट जोन में इसका इस्तेमाल इतना नहीं होता। तो ये जो सिरप है वो बनके तैयार है। अभी हम क्या करते हैं, गैस को ऑफ कर लेते हैं। जब हम इसमें जामुन के बॉल्स डालेंगे, लटकिन के बॉल्स डालेंगे, तभी थोड़ा हम इसको गर्म कर लेंगे। अभी सिरप तो अच्छी तरीके से बन चुका है। अभी हम गुलाब जामुन जो लड़किन है उसको बनाने के प्रोसेस शुरू करते हैं। सबसे पहले CHHENA हम लेंगे और उसको अच्छी तरीके से मसल लेंगे। जैसा कि मैंने कहा था, मावा जामुन में हमने जिस तरीके का बनाया था उसी तरीके से बनाएंगे। छेने को अच्छी तरीके से मतलब नीट कर लेंगे, मिला लेंगे अच्छी तरीके से, नहीं तो ये गुलाब जामुन अच्छा नहीं बनेगा। वो वैसे भी गुलाब जामुन से ज़्यादा सॉफ्ट होता है। लड़किन जो होता है, कंद की लड़किन, ये गुलाब जामुन से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। उसको केयरफुली बनाना पड़ेगा। ज़्यादा टाइम फ्राई में भी नहीं लेगा और सिरप में भी बहुत कम टाइम के लिए जाएगा। अभी देखिए CHHENA हो चुका है, मतलब अच्छी तरीके से हो चुका है। और अभी हम क्या करेंगे, ये जो आ, मतलब मिष्टी आलू जिसको कंद बोलते हैं या फिर शकरकंद बोलते हैं, जो भी आप बोलते हैं, उसको डाल देना है इसमें। हमेशा याद रखिए इसका जो मतलब परिमाण होता है वो CHHENA या खोया जो भी आप इस्तेमाल करते हैं इससे ज़्यादा होना चाहिए। अभी हम इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे, बिल्कुल भी लम्स नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल स्मूथली ये गूंद जाना चाहिए। अभी देखिए कंद और जो CHHENA है अच्छी तरीके से मिल चुका है। और अभी हमने जो दो सामान अलग रखा है, मैदा और BAKING POWDER, उसको डाल देंगे। और ये थोड़ा इसमें ज़्यादा मॉइस्चर नहीं है, मैंने देख लिया है, बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं है। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच BAKING POWDER और एक चम्मच मैदा डाला है, इतने में हो जाएगा। अगर ज़्यादा मॉइस्चर होगा तो शायद ज़्यादा मैदा लगता। तो अभी हम क्या करते हैं, इसको अच्छी तरीके से गूंद लेते हैं। देखिए बिल्कुल भी ज़्यादा मॉइस्चर नहीं है, अच्छी तरीके से मतलब इसको गूंद सकते हैं। अभी हम क्या करते हैं, इसको अच्छी तरीके से गूंद लेते हैं, उसके बाद हम उसका बॉल्स बनाएंगे। ये देखिए ये बहुत अच्छी तरीके से गूंद गया है, ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से गूंद गया है। और अभी हम क्या करेंगे, इसके छोटे-छोटे पेड़े बनाएंगे और पेड़े बना के जो गुलाब जामुन का शेप होता है उसी शेप का हम बनाएंगे। छोटे बड़े ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कितना बड़ा बनाना चाहते हैं, लेकिन उसी शेप का हम बनाएंगे।
अभी हम पेड़े बनाना शुरू करते हैं, पेड़े काटना। ये देखिए, ये बहुत ही कम टाइम में बनता है और GULAB JAMUN से भी बहुत कम गूंदने के लिए भी टाइम लेता है। अभी अगर आपके पास शकरकंद है तो डेफिनेटली इसको ट्राई कीजिए, आपको निराशा नहीं होगी। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। आपको बिल्कुल भी कंद, सिर्फ कंद की मिठास आएगी, बाकी कंद का कुछ मतलब फ्लेवर थोड़ा सा आएगा, आपको पता नहीं चलेगा कि आप GULAB JAMUN खा रहे हैं या फिर LEDKIN। चलिए ऐसे ऐसे करके एक एक करके बॉल बना लेते हैं। मैंने यहाँ पर आठ बॉल्स बनाए हैं। आप चाहें तो इससे ज़्यादा बड़ा भी बना सकते हैं और छोटा भी बना सकते हैं। और एक बात, ये बहुत ज़्यादा नरम होता है, मतलब जो GULAB JAMUN हम निकालेंगे थोड़ा तो मतलब हार्ड होता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा नरम होता है। तो आपको जो फ्राई करना है और शक्कर में डालना है, सिरप में थोड़ा केयरफुली डालना है इसको। अब ये बॉल सारे बन गए हैं, तो चलिए हम इसको ही फ्राई करते हैं। ये देखिए, तलने के लिए मैंने यहाँ पर ऑलरेडी तेल गरम कर लिया है। आप चाहें तो घी में बना सकते हैं, लेकिन LEDKIN और GULAB JAMUN में फ़र्क होता है। LEDKIN को बहुत ज़्यादा गर्म तेल में तला जाता है। अगर आप तेल ठंडा होगा या तो वो खुल के बिखर जाएगा या फिर वो थोड़ा चपटा हो जाएगा। तो ध्यान में रखना है, तेल बहुत ज़्यादा गर्म होना है और आपको धीरे-धीरे उसको नीचे ऊपर करते रहना है। या अगर ऐसा नहीं करेंगे तो नीचे वाला बिल्कुल लग जाएगा, काला हो जाएगा और अच्छी तरीके से बनेगा नहीं, तो ध्यान रखना है। और जाली वगैरह ज़्यादा मतलब लगाना नहीं है, धीरे-धीरे उसको थोड़ा पैसेंस आपको रखना पड़ेगा, केयरफुली उसको करना पड़ेगा, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि GULAB JAMUN से थोड़ा ज़्यादा नरम होता है। तो अभी हम क्या करते हैं, इसको अच्छी तरीके से दोनों साइड इसको तल लेते हैं। अभी देखिए ये अच्छी तरीके से हो गए हैं। जाली मैंने निकाल लिया क्योंकि थोड़ा लग रहा था, तो मैं खुंती का इस्तेमाल कर रही हूँ अभी। ये देखिए ये चारों अच्छी तरीके से हो गए हैं और शकरकंद ऑलरेडी पका हुआ है, छेने को ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा पकने के लिए, तो ये बहुत जल्दी हो जाएगा। तो अभी हम क्या करते हैं, इसको निकाल लेते हैं। ये जो चार हैं इसको निकाल लेते हैं और जो बाकी चार हैं हम उसको बाद में फ्राई करेंगे। ये देखिए अच्छी तरीके से तेल आपको निकालना है। घी होता तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता क्योंकि घी का फ्लेवर बड़ा अच्छा होता है, लेकिन तेल है तो इसको तेल निकालना पड़ेगा और टिश्यू पेपर के हम उसको रखना पड़ेगा। अभी मैं इस चार को निकाल लूँ और बाकी जो चार है उसको भी फ्राई कर लेते हैं। अभी देखिए मैंने सारे LEDKINS को निकाल लिए हैं और यहाँ पर देखिए, ये देखिए ये जो पांच है ये बड़े अच्छे तरीके से निकल के आए, अच्छी तरीके से फ्राई हो गए, लेकिन ये जो तीन है इनके साथ थोड़ा गड़बड़ हो गया। देखिए ये कैसे फ्लैट हो गए, लेकिन ये बड़े साबुत बने हैं, अच्छे गोल गोल। इसकी वजह कुछ और है और इसकी वजह कुछ और है, क्योंकि जब मैं बाद में जो चार मैंने डाला था उस वक्त मैंने गैस के दूसरे तरफ कुछ चावल चढ़ा के रखा था और उसको देखने के चक्कर में इसको मैंने गैस को थोड़ा धीमा कर दिया ना, ये सिर्फ लग गया और चपटा भी हो गया। जैसा मैंने कहा था कि तेल ठंडा होगा तो ये चपटा हो जाएगा, लेकिन ये जो है पूरे गर्म तेल में पके हैं तो अच्छे से निकल के आए हैं, लेकिन ये वाला जो है ये ठंडा तेल में हाल आप देख रहे हैं। अभी हम क्या करेंगे, जो साबुत वाले जो अच्छे वाले हैं उसको हम इस सिरप में डालेंगे। सिरप को मैंने वापस थोड़ा गर्म कर लिया है क्योंकि थोड़ा ठंडा हो गया था। और पाँच से सात मिनट ही हमें इसको पकाना है। इसको भी हम बाद में डालेंगे, उसको वेस्ट नहीं करेंगे, लेकिन पहले हम इसको निकाल लेंगे अच्छी तरीके से, उसके बाद हम उसको डालेंगे। ये थोड़ा सा लगा है और चपटा है, इसलिए मैं उसको बाद में डालूँगी। जैसा मैंने कहा, पाँच से सात मिनट ही लगेंगे इसको डूबने में और सोक करने में शुगर सिरप। जामुन की तरह ज़्यादा टाइम नहीं लगेंगे और ये अच्छी तरीके से सोक कर ले, बाद में मैं आपको निकाल के दिखाऊँगी। ये देखिए, पाँच मिनट बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ, पाँच मिनट के अंदर ही मैंने इसको निकाल लिया है अच्छी तरीके से और कितने अच्छे लग रहे हैं। दिखने में जितने अच्छे हैं, टेस्ट भी उसका उतना ही अच्छा है। और ठंडे तेल में बिल्कुल मत पकाइए, वरना जो दूसरा दूसरा जो हमने निकाला है उसकी तरह हाल हो जाएगा। तो हमारा ये वीडियो देखने का अपना बहुत बहुत धन्यवाद। जय जगन्नाथ, जय माँ दुर्गा, माँ का आशीर्वाद आप सबके ऊपर सदा बना रहे।